Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो जैसे कि आप सब जानते हैं, ये सीज़न है मैंगोज़ का, तो क्यों ना सबकी फेवरेट बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ में Mango Frooti घर पर ही बनाई जाए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले लेंगे Frooti का मेन इंग्रेडिएंट जो कि है मैंगो, और उसे हम रफली कट कर लेंगे। और मैंगोस कट होकर के रेडी हैं। अब हम पैन को गरम करेंगे, उसमें तीन कप पानी डालेंगे और वन कप की मेजरमेंट यहाँ पर 240 ml है। सेम कप में हम वन कप ऑफ शुगर इसमें ऐड कर लेंगे। पानी और चीनी को स्पैचुला से कुछ देर तक के लिए हिलाएँ जब तक कि पानी अच्छे से बॉईल नहीं हो जाता। जैसे कि आप देख सकते हैं पानी बॉईल हो चुका है और चीनी भी पानी में अच्छे से मिक्स हो गई है। यहाँ पर आप अपनी गैस की फ्लेम को हाई कर सकते हैं। अब हम डालेंगे one four teaspoon of citric acid. मैंने सिट्रिक एसिड यहाँ पर इसलिए यूज़ किया है जिससे कि मैं Frooti को कुछ दिनों के लिए स्टोर करके रख सकूँ, और सिट्रिक एसिड से Frooti में थोड़ा टैंगी फ्लेवर भी आ जाता है। आप लोग चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सिट्रिक एसिड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पानी गर्म हो गया है। अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें पानी को डाल देंगे और उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब एक पैन लेकर के उसमें जो मैंगोज़ हमने चॉप किए थे उसे हम डाल देंगे। अब उसी बर्तन में थोड़ा सा पानी लेकर के पैन में डाल दें और उसे पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंगो और पानी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम एक जार लेंगे और उसमें इस मैंगो के पेस्ट को डाल देंगे और पेस्ट को फाइन बना लेंगे। अब एक पैन लेकर के उसमें मैंगो के फाइन पेस्ट को डाल देंगे और उसके ऊपर से थोड़ा सा पानी भी उसमें डाल देंगे। अब मीडियम और हाई फ्लेम पर पेस्ट को लगातार चलाते रहें। मैंने यहाँ पर कच्चे आम की जगह सिट्रिक एसिड यूज़ किया है, लेकिन अगर आप लोग कच्चा आम यूज़ करना चाहते हैं तो एक पके आम के साथ आधा कच्चा आम यूज़ करें। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंगो के पेस्ट का कलर चेंज हो गया है, उसमें बबल्स भी आ रहे हैं। तो यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब एक बाउल लेकर के उसमें मैंगो का पेस्ट डाल दें। अब जो पानी हमने ठंडा होने के लिए रखा था उसमें से एक कप पानी निकाल करके पेस्ट में ऐड कर लेंगे और पानी ऐड करने के बाद पेस्ट को मिक्स करते जाएँगे।
अब हम पेस्ट को छन्नी की मदद से छान लेंगे। हम पेस्ट को इसलिए छानेंगे ताकि उसमें आम के रेशे ना रहें। मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से वन फोर्थ कप से चार बार पानी डाला है। आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फ्रूटी की इतनी कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। और ये हमारी फ्रूटी बन करके तैयार है। अब इसे ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दें और जब मन करे फ्रिज से निकाल करके पी लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको कुकिंग और बेकिंग से रिलेटेड और भी बहुत सारी रेसिपीज़ मिलती रहें। और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा हर पहला वीडियो आपको सबसे पहले दिखे। Thanks for watching.